Hello friends, welcome to the Gk Tricks with Pranav. तो आज हम क्या डिस्कस करने वाले हैं, LPT मतलब Final Selection नहीं, और फाइनल सिलेक्शन कैसे होता है। ये मैंने आपको पहले भी बताया था कि RBI Office Attendant की पूरी प्रोसीजर क्या रहती है और फाइनल सिलेक्शन कैसे होता है, किस बेसिस पर होता है, ये सब मैंने आपको बता चुका हूँ। लेकिन फिर भी आपके लिए एक अलग से वीडियो बना रहा हूँ, LPT मतलब Final Selection नहीं। तो देखिए सिलेक्शन कैसे होगा। LPT मैंने आपको बताया था कि LPT सिर्फ क्वालिफाइंग है, आपको LPT क्वालिफाई करना है, आपको जो भी क्वेश्चन दिए जाएंगे, जो भी क्वेश्चन पेपर आएगा वो बस क्वालिफाई करना है। और आपका जो फाइनल सिलेक्शन होता है, फाइनल सिलेक्शन किस बेसिस पर होता है, तो वो होता है ऑनलाइन एग्जाम स्कोर्स पर। आपने जो ऑनलाइन एग्जाम दी थी तो उसका जो स्कोर्स रहेगा, अगर आपको उसमें ज़्यादा स्कोर है तो आपके सिलेक्शन के चांसेस ज़्यादा रहेंगे एज़ कंपेयर टू अदर्स। जिन्होंने LPT दी है उससे ज़्यादा चांसेस रहेंगे आपके, अगर आपका स्कोर ज़्यादा है तो। तो आपको समझ में आ रहा है फ्रेंड्स, LPT क्वालिफाइंग नेचर में होता है और ऑनलाइन एग्जाम्स के स्कोर भी मैटर करते हैं। फिर आप कहेंगे कि LPT इतना मैटर नहीं करता है सिलेक्शन होने के लिए, तो ऐसा नहीं है फ्रेंड्स। अब मान लीजिए आपके ऑनलाइन एग्जाम में आ गए 120 में से 110 मार्क आ गए, लेकिन बाद में आपको LPT में आपको क्वालिफाई नहीं करता है, तो आप वैसे भी आउट हो जाएंगे। तो आपको LPT भी क्वालिफाई करना है और ऑनलाइन एग्जाम के स्कोर भी आपके अच्छे होने चाहिए। आपको समझ में आ रहा है कि आपका फाइनल सिलेक्शन किस बेसिस पर होता है, तो ऑनलाइन एग्जाम प्लस LPT, तो ऑनलाइन एग्जाम में भी आपको अच्छा परफॉर्म करना है, LPT भी में आपको अच्छा परफॉर्म करना है, दोनों स्टेज में आपको अच्छा परफॉर्म करना ही होगा, तभी आपका फाइनल सिलेक्शन बनता है। कुछ स्टूडेंट को लगता होगा कि अगर LPT के लिए क्वालिफाई हुए हैं मतलब आप फाइनल सिलेक्शन आपका हो गया है, तो ऐसा नहीं है फ्रेंड्स, आपको दोनों में अच्छा परफॉर्म करना है तभी आप क्वालिफाई हो जाएंगे RBI Office Attendant के फाइनल सिलेक्शन के लिए। और साथ में डॉक्यूमेंट्स, अगर आपके पास में डॉक्यूमेंट्स नहीं है तो उस वजह से भी आप बाहर हो सकते हो कंपटीशन से। तो तीनों stage, online exam plus LPT और डॉक्यूमेंट तो सारे एग्जाम्स के लिए ज़रूरी है ही। जो भी आप गवर्नमेंट के एग्जाम देते हैं तो उनके लिए डॉक्यूमेंट मस्ट है। अगर आपके डॉक्यूमेंट्स क्लियर नहीं है तो आपका परफॉर्मेंस का कुछ फ़ायदा नहीं होगा। तो ऑनलाइन एग्जाम प्लस LPT दोनों मिलकर आपका होता है फाइनल सिलेक्शन। तो ये है पूरा फाइनल सिलेक्शन की प्रोसीजर। अब LPT कब हो सकता है, LPT कब हो सकता है, देखिए Language Proficiency Test RBI Office Attendant. अब मुझे बहुत सारे स्टूडेंट के क्वेश्चन आ रहे हैं थ्रू email या फिर यूट्यूब पर भी पूछे जाते हैं, तो LPT कब हो सकता है। मैंने आपको पहले भी बताया था कि अगस्त एंड तक, अगस्त के लास्ट वीक में और ज़्यादा से ज़्यादा सितंबर में, सितंबर के स्टार्ट में, दोनों में से एक में LPT हो जाएगा, अगस्त एंड नहीं तो फिर सितंबर स्टार्ट, क्योंकि आपके अब डॉक्यूमेंट भी RBI तक पहुंच चुके हैं। अब वो रिलीज़ करेगा LPT की डेट्स। आपको टेंशन नहीं लेना है, वेबसाइट पर भी आ जाएगा और आपको email भी आ जाएगा कि आपका एग्ज़ाम कब है और आपको कब जाना है करके। एडमिट कार्ड भी आएगा उसका अलग से, तो आपको वो लेके जाना होगा।
देखिए प्रोबेबली इन अगस्त एंड या फिर सितंबर स्टार्ट, दोनों में से एक में आपका एग्जाम हो जाएगा। और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन उसके बाद में होगा, लगभग एक महीने बाद। अगर आप 2018 के प्रोसीजर देखेंगे फ्रेंड्स, तो जब एलपीटी हुआ और उसके एक महीने बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुआ, तो एलपीटी से लेकर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन लगभग एक महीने में वो हो जाएगा। तो स्टडी करते रहिए फ्रेंड्स, एलपीटी के लिए प्रिपेयर करते रहिए। अभी तक आपने प्रीमियम एलपीटी नहीं ली है तो आप अभी भी परचेस कर सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। एलपीटी के लिए प्रिपरेशन करते रहिए। मैंने already ten video mock test with PDF provide कर दिए पेड Telegram चैनल्स पर, आप अभी भी ज्वाइन कर सकते हैं। स्टडी करते रहिए। Thank you.